PMC हिंदी से जुड़े लेटिस अपडेट्स पाने के लिए हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करें नमस्कार, ब्रह्म विद्या के इस नए एपिसोड में आप सबका स्वागत है आज हम समराइज करेंगे जो जो हमने अभी तक समझा है जिसमें कर्म का सिधान्त, अरिंकारनेशन का सिधान्त और पिरियाडिसिटी का सिधान्त हम काफी हद तक समझ चुके हैं तो हमारे जो नए दोस्त हैं, जो जो जोड़ रहे हैं और जो हमारे पुराने दोस्त हैं, उनके लिए भी एक ये समरी हेल्प करेगी आगे चलने के लिए, दो और जो सिद्धान्त वचे हैं भी, एक है लौफ एवलूशन और एक है लौफ यॉनिटी, तो अभी तक हम ने देखा, कि दुनिया में इनेक्वालिटी है, यानि लोग जो हैं, उनको सब कुछ बराबर बराबर नहीं मिला है, किसी का जनम गरीब घर में होता है, किसी के मिडल क्लास में, किसी का आमीर धर के अंदर होता है, कोई पहले बिमार होता है, किसी के अबिलिटी इस कम होती हैं, किसी के ज्यादा होती हैं, अलग अलग सर्क्म्स्टांस कोई लंबा जीता है, कोई छोटा जीता है, किसी केम रित्यू एक्सिडेंट से होती है, किसी के नॉर्मल होती है, ना-ना प्रकार के हमारे पास मेढ़े डिफरेंसे हैं, दुन्या कंदर हम देखते हैं। फेरनिस नहीं लगती है, कि चीजें फेरली हो, छोड़े छोड़े बच्चों पे जल्म होते हैं, अभी जो हमास और इसरेल के बीच में जो लड़ाई चल रही है, ये भी अपने आपको पताती कि क्या-क्या गलत-गलत काम हो रहे हैं, उनों लोगों के साथ में जो की कुछ इ इन्वाल्ड भी नहीं हैं, ऐसी हम अगर न्यूस पेपर्स देखें, तो हमें मालूम पढ़ता है कि किसी को फाइदा हो गया, किसी का नुकसान हो गया, ये सब चीजे ऐसे चलती हैं, जैसे कि बाइचांस हो रहा है, तो एक्वालिटी तो लगती नहीं है, एक ही घर में दो ऐसे इतने एक्वालिटी हैं, हम देखते ही हैं कि इन्वालिटी है, दूसरी चीज हमने देखी है, कि मानव ने, मनुष्यों ने खुद नियम बनाई हूए है, हम इनको कहते हैं, मैनमीड लॉज, वो नियम जो हमने खुद बनाई है, एक गुरुप है, एक सुसाइटी है, प्रदेश है, इनों ने अपने अपने कानून बनाई हूए है, वो इन कानूनों के हिसाब से वो सुसाइटी चलने की कोशिश करती है, तो हमने समझा पहले कि मैनमेड लॉज होते हैं, तीसी बात हमने समझी कि नेचर के कुदरत के प्रकृती के अपने नियम होते हैं, तो यह जो नेचरल लॉज हैं और मैनमेड लॉज हैं, इनके बीच का हमने संबंध समझने की कोशिश करी, इनके क्या डिफरेंसे हैं, यूनिवर्सल लॉज होते हैं, वो हमेशा सब पर, सब प्राणियों पर, सब समय पर और सब जगाओं पर अपलाई करते हैं, मैनमेड वो एक एरिया में लिमिटेड जैसे एक देश है, उस देश में हो अपलाई करेंगे, कोई प्रदेश है, स्टेट के अपनी कानून भी होते हैं कई बारी, जो थोड़े से डिफरेंट होते हैं, तो वो गुरुप्स के अंदर जो अपलाई करते हैं, वो पूरी युमेनिटी को पूरे दुनिया को अपलाई नहीं करते हैं, फिर मैनमेड लॉज को हम बदल सकते हैं, और बदले जाते हैं, यूनिवर्सल लॉज जो हैं, प्रकरती के लिए वो बदले नहीं जाते हैं, फिर हमने देखा कि भी मैनमेड लॉज जो हैं, अगर उनको तोड़ा जाए, तो फिर उसकी पैनल्टी देनी बढ़ती है, हमें उसको भुक्तान करना पड़ता है, हमारे को या तो जेल जाना पड़ता है, या हमारे पे जुल्माना होता है, यूनिवर्सल लॉज को ब्रेक करा ही नहीं जा सकता, वो उनका उलंगन ही नहीं हो सकता, तो पैनल्टी का तो सव जैसे कि हम लोग कुरसी बैठते हैं तो हमारे को पता है लॉप ग्रैविटी है ड्रैविटी क्या करती है अपने तरफ खीचती है तो अगर मैं जिस तरीके से बैठा हूं अगर मैं ऐसे बैठने की कोशिछ करूँ तो मैं गिर जाओंगा क्योंकि नीचे मुझे दरती यह नहीं कि एक और निम का इस्तमाल करा कि या तो मैंने कोई मेटल लिया लोहा लिया या फिर मैंने लकड ली और उस को उस साइस में लिया और उस मजबूती वाली चीज और उतना मजबूत लिया कि मेरा वजन वो सह सके तो हमने ऐख बना ली अब कुर्सी पर आम बैठें थोसपडार से तुछ जो प्रगर्ति के नियम से बनी हैं। तो जो भी थोसपडार से बना ऊवा है वो हमारा वजन सहह रहा है और वह जो भीह जो खीच रही है जो उमेखंगे खीचने वाला उसको बाइपस कर रहा है मतलग इसको पूरानी होने दे रहा है। तो हम एक्चुली यही करते हैं, एक नियम को दूसरे नियम से हम इस्तमाल करते हुए अपना काम निकालते हैं। तो प्रक्रद्धिके नियम तो हम उलंगन कर नहीं सकते हैं, इसने पैनल्टी उसमें होती नहीं है। फिर एक और चीज हमने देखी, फ्रीविल, हर एक मनुष्य के पास में एक इच्छा शक्ति है कि जिससे वह कारे करना चाहता है, कर सकता है। फ्रीडम है, जो मैं करना चाहता हूं, कर सकता हूं। अब इस टाइम पहर अगर अगर कोई ठीवा परर चाहता है writesToday if I has Gel measure, अगर मेरा मन करता है तो मैं उस प्रोग्राम को बंद करके और भार हा उदासर्म सकता हूं। मेरी डाईम है, मेरे चाहता है कि मैं क्या करना चाहता हूं। अईसी बाकी लोग के वे पास पी चॉइस है तो मगर यह जो चॉइस है यह लिमिटेड है एक दाइरे के अंदर है पहला दाइरा तो यह है कि जो नियम बनाए है मैंमेड लॉज जो बने है वही दाइरा बनाते है जैसे कि मैं अगर सड़क पे जा रहा हूं एक दुकान है कुछ नियम है उनको मुझे फॉलो करना पड़ेगा कितनी भी में पास फ्रीडम हो मैं कर नहीं सकता नहीं तो मुझे उसका जुनाना बना पड़ेगा दूसरे लोग की भी अपनी मर्जी होती है और मेरी भी मर्जी होती है वो तकराती है बहुत बारी तो एक तो बाकी उन से मेरे उमर होता हैं और तीसरा है जो iets जग उनि चाहँ होता है तीसरा है जो यूनिविर्सल लॉज है उनके साम के साथ भी मैं जग्रा खाऊ अब जैसा कि मैं ह tą मैं यूग हुझ बीस साल की मिमर परभी he और उनको बाइपास नहीं कर सकते हैं, कितनी भी कोशिश करें। तो युनिवर्सल लॉज हमारे फ्रीडम को रोक लगाते हैं, हमारे इच्छाओं को, हमारे जो फ्रीविल है उसको रोक लगाते हैं। मैनमीड लॉज हमें बता दें, आपको यह नहीं करना है। अगर रेड लाइट है और आप गाड़ी चला रहे हो तो आपको रुकना है। आप जह सकते हो, क्रॉस कर सकते हो, मगर आपको पर फ्रीडमाना पड़ेगा। फिर आप यह नहीं बोल सकते हैं कि में को छोड़ दें। तो फ्रीडम वह लिमिटेड हो जाती है। और वैसे ही दूसरे लोग भी जो हैं, हम चाहते हैं कि कुछ करे हमारे लिए, तो दूसरे की भी मर्जी है वो करें न करें। तो अगर हम ध्यान से देखें, तो एक मनुष्य जो है, वो अपने फोर्स को भाहर भेज रहा है। अपनी एनर्जी को भाहर एक्सप्रेस कर रहा है। दूसरे मनुष्य भी एक्सप्रेस कर रहे हैं। और यही टकराओ, हर एक मनुष्य से मनुष्य की एनर्जी का हो रहा है। फिर वोग एनरजी जो हैं। टक्रा रही हो हैं। और फिर निवर्शल लॉज से टक्राए रही है। इनी का इंटरपले जो है ये दुनिया है। अब इतना समझने के बाद में हमने ये भी समझा कि यूनिवर्सल लॉज एक और है जो कि है कर्म का सिध्धान्त। तो मैं कुछ भी कर लूँ उसके बाद में कोई उसका इफेक्ट आएगा कि नही आएगा इसके बारे में हमने पूरी बात करी थी कि पूरी दुनिया अगर युनिवर्सल लौज से बनी है तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि हम जो करना चाहें करें और उसका कोई उसका प्रती उत्त तो हुष इसका कोई आशर उसका कोई एक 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 रिंप्सनों उसका एक रिarat स्पाउंस ना एक प्रकर्ती से ऐसा होटा है कि उआएगा तो इसलिए फेर नेश है पूरे सिस्टम में तो हमने जो कर्म क सिध्धानत को इसलिए यह रही का था आख हाँ लौज गल परफेक्श इस बात को अच्छी तरह समझा था आप में से जो सीरियस हैं इस थियोसिफी के फिलोसफी को समझने के लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आप पेपर पैंसिल लेके जो आप एपिसोड देखते हैं उनको नोट डाउन करें जो उसके में पॉइंट से और जो थियास्वी के बुक्स हैं उनको आप अधियन करें और इन बातों को और चिंतन मनन करें आपके और दिरिष्टी और समझ खुलेगी और पकड़ में चीज़े आएंगी तो फिर हमने आगे बात करी कि मनुष्य जो है उसके जनम और मृत्ति होती है तो क्या मनुष्य सिर्फ एक शरीर है और उसके साथ में जो मन है बस यही है कि कुछ और भी है तो फिर हमने पांच कोश्च जो हमारे बताए गहें सिनातम धरमे विदान्थ मे예요 अनमायकोष, परानमायकोष, मनुमायकोष, विज्ञानमायकोष, आनन्दमायकोष, और फिर आत्मा. तो आत्मा हम कहते हैं एक चेतना है जिसने सब कोशों को लिया हुआ है, धारंग करा हुआ है. हमने ऐसे बात करी थी. फिर हमने कहा था कि थियोसिफी के अंदर हम बाड़ी की बात करते हैं फिजिकल बाड़ी, एस्टल बाड़ी, लोर मिंटल बाड़ी, हायर मिंटल बाड़ी, बुद्धिक बाड़ी और फिर आत्मिक बाड़ी और उसके बाद में जो आत्मा है, जीव आत्मा उसको थियास्वी में मुनाइड का है, मुनाइड यानि एक तो अब हम इसको, हमने इस सिद्धान को समझते हुए हमने मनुष्य के जो इंकार्नेशन है, यानि की जनम है और फिर दुबारा जब जनम लेता है, तो री इंकार्नेशन जब होता है, उनर जनम जो होता है, इसके बारे में भी बात करी थी कि चेतना जो है, वो विज्ञान मायकोष में, वाजल बाडी में, कारण शरीर में, या उसको हमने हायर में बाडी का है, वहाँ पर जो चेतना स्थित होती है, वो ही चेतना फिर एक जब इंकार्नेशन जनम स्टार्ट होता है, तो फिर वो मेंटल बाडी को, यानि लोवर मेंटल बाडी को, एस्टल बाडी को, और फिर फिजिकल बाडी को धारन करती है, अगर विदान्त की भाशा में कहें, तो मनुमायकोष, प्रानमायकोष और अन्नमायकोष को धारन करती है, यह तीनों जो कोष हैं, यह तीनों के तीनों नश् यह mortal है, यह मरते हैं, इसलिए हमने समझा कि जब हमारी physical body की death होती है तो उसको हमने कहा था first death, फिर हमने कहा जब astral body की death होती है तो फिर second death, और फिर जब mental body की death होती है तो उसको हमने कहा था third death, जब जनम होता है तो तीनों शरीरों को धारंग करा जाता है, फिर हम यह जनम हमा आरे हमारा होता है इस्टा सबस्कर इसे पारी जोगानी सुख़्ाधि शप्राविधितल कि तरी हमारी चेत्ना उसके पास सबसे बहरी जो बाडी अट्वर्ड बारी ओती है जो से वह एक्सप्रेस कर सकती है एसे वह एसे वर्ल के अंदर वो तीज चालिस साल करीवन उसमें जन्थि अगर और आगे चलती है फिर उसकी भी मृत्य होती है और उसके बाद में हमने बात करी थी mental body के बारे में, पिछले एपिसोड के अंदर, पूरा mental body के बारे में बात हुई थी कि वहाँ क्या होता है, स्वर्ग लोग जो होता है, देवाचिन जिसों कहते हैं, वहाँ बात करी थी, 700 से 1200 साल के आसपस, हम वहाँ पे जीते हैं उस दु होती है, एक जनम पूरा होता है, अब जाके कंप्लीट होता है, तो करीबं 700 से 1200 साल का हम कहेंगे, एक cycle है, एक normal, cultured, civilized, human being की, जिसकी 60, 70, 80 साल की एक average life उसने गुजारी हो, अगर तो life छोटी रही, मान लिए बच्पन में डेथ होगी, 7-8 साल में डेथ होगी, तो उस व्य जल्दी होती है, उसकी बच्चे की और mental body के अंदर भी जल्दी ही death होती है, mental body में उसने इतने causes अभी generate नहीं करे होते हैं, कि वहां पे स्वर्ग लोक में ज्यादा टाइम बताना पड़े, तो हम जब बात करते हैं, कि मृत्यू, एक मृत्यू या एक जनम से दूसरे जनम के जे का जो फासला है ताइम के हसाब से वह इस पर डेपेंड करता है कि उस व्यक्ति ने कितना जनम जो एक जनम है कितने साल जिया अपने फिजल बाडी में, कैसे जिया, कितना वो दूस्वार्थ है obsनी उसमें निर्सवार था किया था है उसके हिसाब तो हमें जनम का जो पे मेंटल बॉडी में गुजारते हैं तो वो गुजरेगा तो इसलिए हम जो है एवरेज 700 से 1200 साल बताई कल्चर्ट सिवलाइज व्यक्ति की जो 60 से 80 साल की जिसकी उमर रहती है फिजिकल बॉडी में अब हम समझते हैं कि जब एक जनम कंपलीट होता है तो फिर निक्स साइकल स् प्रोसेस है इसका परपस क्या हो सकता है तो एक जनम में जो हमने सीखा जो कॉलिटी हमने जेनरेट करी पॉजिटिव कॉलिटी जो जेनरेट करी वो एड ओन हो जाती है वो जुड़ जाती है कॉजल बॉडी में विज्ञानमाइकोश के अंदर विज्ञानमाइकोश की ग्र करते हैं थोड़ी एक्सराइज करते हैं तो फिजिकल बॉड़ी की ग्रोथ होती है जब हम विचार करते हैं अपने मन को इस्तमाल करते हैं तो हमारी मेंटल ग्रोथ होती है वैसे ही विज्ञानमायकोष कॉजल बॉड़ी की ग्रोथ इस पर डिपेंडिन्ट है कि हमने एक जन् विर्सवार्थ मतलग कि अनसेलफिश सोच रखी, कार्य करे, उतनी ही उसकी ग्रोथ और ज्यादा होती है। तो जब अगर मैंने प्रेम करा जिसके अंदर सेलफिशनेस बहुत कम थी, तो वो मेरे जो कौजल बाड़ी है, विज्ञानमाय कोश है, उसके अंदर प्रेम की कपैसिटी को बढ़ा देता है। भक्ती की कपैसिटी को बढ़ा देता है। जो जो मैंने काम करें हैं, मेजर हमने बात करें ना पांच चीजों के बारे में, कि पांच चीजे जो हैं वो भढ़ती हैं और उनसे रिलेटेड और भी जो वर्चूज हैं वो भढ़ती हैं तो मुटा मुटा हम जो पांच हैं दुबारा रिवाइस करते हैं प्रेम का भाव क्योंकि हम एज मनुष्य सोशल प्राणी हैं हमारी फैमिली हैं हमारे दोस्त हैं हमारे हम जहां काम करते हैं फिर हमारे देश है हमारी कम्यूनिटी है सब के साथ हमारा नाता है तो हम जब उनके साथ रिलेशन में आते हैं तो और हम से आदान प्रदान हो करते हैं तो हमारे अंदर भाव जो emotions पैदा होते हैं, जो जुड़ते हैं, उसके अंदर कितना स्वार्थ है, कितना unselfishness है, यह अपने आप ही दीदेरे हमें मालूम पढ़ना चालू होता है, जिस व्यक्ति के अंदर जितना कम होता है स्वार्थ, उतना ज्यादा उसके अंदर प्रेम होता है दूसरों के लिए, उतनी ज्यादा वो carry on करता है, ग्रोथ करवाता है अपने विज्ञान माई कोश्की, क्योंकि उसके activity भी वैसी हो जाएगी लाइफ के अंदर, ऐसी भक्ति भाव होता है, जितना हमारे अंदर भक्ति भाव बढ़ता है, जैसे हम एक जनम में अंद हम इतना सोच के अगे हम भड़ सकते हैं, चिन्तन मनन करते हैं, अपने माइंड को एकसाइस करवाते हैं, एनलेटिकल ठिंकिन करते हैं, उस हे साब से ही हमारे आगे के टाइम पर वो चीज एड-ओन हो जाती है और वो जो एड-ओन होती है, वो फिर निक्स जनम के अंदर, आपने माबाब को कैसे वो तीरत खरवाने जाते हैं। हम देखते हैं कि उनके अंदर सेल्फ सेक्रिफाइस का भाव बहुत जादा होता है। भक्ती भाव बहुत जादा होता है। कई बच्पन से ही पूजा पाट के अंदर उनका रुझान बनता है। ऐसे बहुत सारे हमारे को एक्जम्पल्स में दिखाई देने चालो होते हैं यह सब जो carry on हो गया है, जो growth हो गई है, वही reflect हो लिए है जैसे कि आगर हमें बात करूं कि जैसे एक निया मुबाइल हमने लिया और छे मेने बाद उसका next version आ गया, मत्ता है improvement हो गई तो हम iPhone 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 यह क्या है, यह निया निया versions है और improvements के साथ में market में आते हैं ऐसे हम जब निया जनम लेते हैं, तो हम improved version के साथ में आ रहे हैं जो carry forward हो गया था, जो जुड़ गया था विग्यान माय कोश में वो ही फिर आगे reflect होता है और नहे जनम के अंदर वो आता है तो यह cycle जो है, यह cycle हमारे को growth की cycle है और यह cycle जो है spiral है, spiral समझते हैं, जैसे spring होता है एक circle है, वो आके वही नहीं जुड़ेगा, वो उस होड़ा end उसका उपर होगा फिर वो आगे और उपर चड़ेगा, और उपर तो आप spiral की तरह हमारी growth होती है ताकि हमारे उचाई भढ़ती जाए, हमारे अंदर depth भढ़ती जाए यह जो spiral growth है, इसके वारे में हम और बात करेंगे और यह किस end को हमारे को लेके जारी प्रकरती, ऐसा क्यूं करवा रही है और हमारे उपर के जो बाकी कोश हैं, जिसको हम कहेंगे कि हमने अभी कारण शरीर की बात करी है causal body, यानि विज्ञान माई कोश, उसके बाद आनन्द माई कोश, बुद्धिक body, फिर आत्मिक body, और फिर मोनाग इसकी भी चट्चा करेंगे, और समझेंगे कि भई, यह ऐसे बनाए क्यू गए है और यह evolution की cycle, और evolution का law, और यह जो unity का law है, यह क्या है इसके बारे हम बात करेंगे, आकली एपिसोड में तब तक के लिए बद बद धन्यवाद घर घर में सत्य का दरशन